21 वी शत अब्दि विज्ञान का दौर है लेकिन कुछ शातिर बदमाश इस दौर को औरों को चूना लगाने के लिए प्रयोग मिला रहे हैं कोई ATM का क्लून बना कर दूसरे के खाते को साफ करने में लगा है तो कोई E-Trading के जर्ये लेकिन दोस्तों ATM जाने से पहले हो जाईए साफधान क्योंकि ATM से पैसे निकानने से पहले आपके लिए ये जानना जरूरी है कि चंद मिनटों में ही आपका बैंक अकाउंट हो सकता है खा ले आपके पीट पीछे कोई भी आपके खून पसीने की कमाई को गायब कर सकता है जियां दोस्तों कोई भी और आज आपको हमारी इस वीडियो में कुछ ऐसे वीडियो फुटेज देखने को मिलेंगे जिनमें आप लोगों को फ्रॉड करते हुए देख सकते हैं जिससे आपका बचना बहुत ही ज़रूरी है तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ लेकिन दोस्तों आगे वीडियो शुरू करने से पहले आपसे सर्फ एक ही रेक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें आपने ध्यान दिया होगा कि ATM मशीन में स्क्रीन की लेफ्ट राइट में चार चार बटन होते हैं जब हम ATM मशीन का इस्तिमाल करते हैं तो हमें केवल राइट साइड वाली चीज़ की जरत पड़ती है पर कभी कभी आपने देखा होगा कि ठीक बस ट्रेन की तरह ATM के अंदर भी जरत से ज़्यादा भीड होती है और जल्दबाजी में जाने के लिए सभी एक साथ ATM के अंदर चले जाते हैं ऐसे में हो सकता है कि ATM फ्रॉड करने वाले लोगों के ग्रुप ने भी जानबूच कर भीड लगा रखे हो कहने का मतलब है कि जैसे जेब कत्रे ठीक बस ट्रेन में भीड का हुजूम बना कर अपने शिकार को धर्दबोचते हैं वैसे ही जानकारी के अभाब में जब बुजोर्ग या कोई महिला जिसे ATM का ग्यान न हो जैसे ही ATM का यूज कर रहे होते हैं तो अपराधियों के गिरोह में से कोई एक अपराधी चालाकी से लिफ्ट साइड वाली कीज दो तीन बार दबा देता है ऐसे में ATM मशीन हैंग हो जाते है और आगे सोने पर सुहागा तब होता है जब पैसा न निकलता देख और आपको परिशान होता देख बड़े अदब से और इज़त सतकार देते हुई वो बोलता है भाई साब अगर आपके पैसे नहीं निकल रहे है तो मैं कोशिश करके देखू फिर अपराधी अपने ATM कार्ड आधा मशीन के अंदर डाल कर जल्दी से पैसे खीच लेता है और आपके द्वारा डाले गई वो रकम या आपके द्वारा डाले गए पैसे वो निकाल लेता है क्योंकि ATM हैंग होने के थोड़ी दिर बाद नॉर्मल होने लगती है और धीरे धीरे पुराने कमांड और इंस्ट्रक्शन्स को पूरा करने लगती है तो दोस्तों आगे से आप ध्यान रखना जब कभी आपके साथ ऐसा कुछ हो तो थोड़ी देर के लिए ATM के नॉर्मल होने का इंदजार जरूर करें या फिर जब आप ATM के अंदर हो तो किसी और को या एक साथ भीड को अंदर न गुसने दे नुम्बर टूर दोस्तों फेवी क्विक के मदद से पैसे चुराना जी हैं आपने सई सुना वही 5 रूपय में मिलने वाला फेवी क्विक की अगलू जो छोटी मोटी चीज़ों को चोड़ने या चिपकाने के काम आ सकता है कभी आपने सोचा है कि 5 रुपय में मिलने वाला फेविक वेक या ग्लू आपका पूरा अकाउंट खाली कर सकता है असल में ATM मशीन में जहाँ पर इंटर एक्जेट का बटन होता है वहीं पर बटन के नीचे फेविक वेक या ग्लू डाल दिया जाता है और जब आप ATM मशीन का इस्तेमाल करते हो तो ये बटन आपको जाम मिलता है और आप वहां से ये सोच कर चले जाते हो कि शायद मशीन के कीज काम नहीं कर रही लेकिन आपके जाते ही प्रोसेसिंग टाइम खत्म होने से पहले ही आपके पीछे खड़ा अपराधी आपके ही द्वारा डाली गए information के मदद से जो amount आपने डाली थी उसको लेकर रफू चकर हो जाता है और ठीक इसी तरह से अपराधी staple pin या safety pin को cancel button के नीचे डाल देते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके द्वारा डाली गए information के बाद भी cash withdrawal processing pending हो जाता है और आप cancel button से cancel करते हैं और ये सोच रहे होते हैं कि आपने cash withdrawal cancel कर दिया है और वहाँ से चले जाते हैं लेकिन button के नीचे safety pin होने की वज़ा से वो cancel ही नहीं होता और ATM fraud करने वाले amount withdrawal करके ले जाते हैं इसलिए कभी भी cancel करते समय ये जरूर चेक कर लीजिए कि जो transaction किया गया है वो सही मायने में cancel हो गया है या नहीं दोस्तों इस चोरी को अंजाम देने में हम खुद चोरों की मदद करते हैं ATM में आपके कई कोशिशों के बाद जब पैसे नहीं निकलते तो आप अपने किस्मत और bank वालों को कोशी रहे होते हैं कि तभी पीछे बाहर का खड़ा आदमी आपकी मदद के लिए अंदर आ जाता है और बड़ी इजद से आपको अदर सदकार देते हुए बोलता है भाई साब लाइए मैं कर देता हूँ और आप मन ही मन उतनी देर में उस मददगार अजनाभी को लाखो दुआए दे चुके होते हैं या तो वो कैश नेकालने में आपकी मदद कर देता है या फिर वो यह कह देता है कि शायद ATM में कैश है ही नहीं और आप फिर उदास होकर वापस चले जाते हैं लेकिन जब तक आप घर पहुँचते हैं तब तक आपके अकाउंट से पैसे निकाल लिए जाते हैं तो आईए बताते हैं कि आखिर ये चोरी कैसे होते है जब आप ATM में गए तो उससे पहले चोर ATM को हाक कर देते हैं और जब आप पैसे निकालने के नाकाम कोशिश कर रहे होते हैं तो ठीक उसी समय चोर मददगार बनके पीछे से आता है और सबसे पहले ये देखता है कि आपके पास ATM कार्ड कौन सा है और अपने पास पहले से मौझूद तमाम ATM कार्ड में से आपके जैसे वाला ATM कार्ड अपने हाथ में रख लेता है और आपका असली ATM लेकर स्वाइब करता हुआ उसका हाथ पीछे जाता है और अपने पास मौझूद हूब हूँ ATM कार्ट से बदल लेता है कार्ट वो आपको वापस देता है उस वक्त आप बटन दबाने में बिजी होते हैं और बिना ध्यान दिये या बिना ATM पर नाम देखे अपना ATM कार्ट रख लेते हैं लेकिन वहीं पर खड़ा ये चोर आपके द्वारा डाले गए पिन पर नजरे गड़ाय रखता है और आपका पिन याद कर लेता है और अब उस चोर के पैस आपका ATM और पिन कार्ट दोनों मौझूद होते हैं जिससे वो आपके खाते का इस्तेमाल करके आपके पैसे रफुचकर कर देगा और इस वीडियो को ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा कि कैसे चोर ने हाथो हाथ लाखो रुपए उड़ा दिये इस आदमी ने मदद के बाद ATM लेकर बगल में मौझूद साथी को चुपके से ATM कार्ट पीछे थमाया और दूसरे साथी ने उसी वक्त ATM में कार्ट स्वाइब कर दिया और बाकी पिंतो उसे देखकर पता चली चुका था और उसके बाद उन्होंने वो ATM कार्ट स्वाइब करके उस आदमी को वापस दे दिया और देखिए कैसे उसके खाते से पैसे निकल गए दोस्तों आपने अपने ATM कार्ट में पीछे की तरफ काले रंग की पट्टी देखी होगी इसे मागनेटिक स्ट्रिप कहा जाता है इसी के अंदर मौझूद होती है आपके खाते की सारी जानकारी इस जानकारी को चोरी करने के लिए करते ही हमारे कार्ड की जानकारी चुरा लेता है और आपको इसका पता भी नहीं चलता इस जिवाइस में मिमरी कार्ड और चिप लगे होते हैं यानि एक चोर के पैस आपका ATM कार्ड फिजिकली नौ होते हुए भी मौझूद है लेकिन सिर्फ कार्ड की जानकारी होने से पैसा तो चुराया जा नहीं सकता पिन भी होना चाहिए चोर इतने शातिर होते हैं कि पिन की जानकारी के लिए छोटा सा कैमरा वो ठीक पिन के डालने की जगा के उपर लगा देते हैं जो आपका pin देख लेता है और वीडियो बना देता है और ये वीडियो इस चिप में लगी memory card में save हो जाता है और ज्यादा तर backup के लिए इसमें इतनी बड़ी battery लगी होती है ताकि ये device घंटो तक लगाता है और वीडियो save कर सके और हो सकता है कि ये device इतनी सफाई से लगाई कि आपको इसकी भनक तक न पड़े अब चोर के पास आपके card की detail है जिसके जरीए clone card बन जाएगा और अब card और pin दोनों मौझूद है जिसका इस्तिमाल करके वो आसानी से आपका account खाली कर देगा और अब इस धोखा दड़ी से बचने का यही तरीका है कि आप जब भी ATM में जाएं तो प्योग करने से पहले इसकी जांच कर लें मशीन पर card reader वाला section सामाने से ज्यादा उभरा हुआ हो या फिर धीला लग सकता है ऐसा उसके साथ छेड़ छाड़ के कारण होता है उसे हलके हाथों से हिला कर या खीच कर देख लें ताकि नकली हुआ अगर वो तो बा कई बार चोर camera न लगा कर नकली keypad लगा देते हैं ताकि pin की जानकारी ले सके हैं और उस थते में camera चेक करने के साथ-साथ keypad चेक करना भी ज़रूरी होता है अगर keypad बेढ़ंगे तरीके से निकला हुआ प्रतीत हो तो इसकी जांच कर लें क्योंकि ये नकली हो सकता है अगर अगर आप अपने ATM pin को save रखते हैं तो skimming होने के बावजूद जालसाज आपके card को clone नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके pass आपका pin नहीं होगा अगर आपको कभी भी ATM insert करने वाली slot या keypad के आसपास जरा सा भी शक हो तो ATM में मौजूद गार्ड या पुलिस या पास के bank को आपका card आपको वापस दे देता है बस वो इतना करते हैं कि अपने दूसरे हाथ में एक skimmer device इस तरह से छुपा के रखते हैं और machine में swipe करने के बाएद चुपके से अपने हाथ में मौजूद skimmer device में आपका card swipe कर लेते हैं और इससे आपके card की जानकारी उस device में store हो जाती है और बाकी वो पिंटों फिर आपका देखी लेते हैं जिसके चलते हो बाद में duplicate card बना कर आपके पैसे निकाल लेते हैं दोस्तों इस तरह की चोरी में शाते चोर ETA machine की अच्छी खासी जानकारी रखते हैं और अपने पास ऐसे हाथियार रखते हैं जिससे एक second में machine खुल जाती है और वो machine के software और hardware में hairfare करके पैसे लेकर चले जाते हैं और अगर आप इस तरह की ठगी का शिकार होने से बचना चाहते हैं तो इन जरूरी बातों का खयाल जरूर रखें ATM से रकम निकालने से पहले जाच लें कि कोई skimmer device तो नहीं है Swiping board के अगल बगल हाथ लगा कर देख लें कोई वस्तू नजर आए तो साफधान हो जाए skimmer का device ऐसा होता है कि machine का पार्ट लगता है और इसके साथ ही हो सके तो keypad का एक कोना दबाए और अकर keypad skimmer होगा तो वो एक साथ होट जाएगा मजूदा समय में जरूरी है कि debit card का pin बदलने और इससे ATM fraud करने वाले गिरोह के जाल में फसने से बच जाएए आप अपने bank में email ID और number जरूर register कराएं और updated रखें जिससे किसी भी तरह के transaction की आपको update आती रहे और किसी भी सूरत में आपके account में अगर कोई transaction दिखता है जो आपने नहीं किया है तो उस बारे में तुरंट bank या पुलिस से संपर करें तो दोस्तों अगर ATM card से जुड़ी और भी जानकारी आप पाना चाहते हैं तो हमें comment section में comment करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लें ताकि हमारी और भी इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे सबसे पहले बत्तने वाद